A very good morning friends तो आज हम बात करने वाले हैं स्टेनिंग के बारे में। स्टेनिंग का यूज़ microscopy में क्यों ज़रूरी है और किस तरह से ये डिफरेंट होता है लाइट microscopy में और इलेक्ट्रॉन microscopy में। बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, बेसिक होते हैं, कुछ आपके सेंस ऑफ ह्यूमर पे भी डिपेंड करते हैं कि आप किस तरह से उसे आंसर करते हैं। तो सबसे पहले लाइट माइक्रोस्कोप में हम स्टार्ट करेंगे स्टेनिंग को। तो स्टेनिंग का जो हम यूज़ करते हैं, जैसा पहले पॉइंट में लिखा है कि कलर या कंट्रास्ट को एनहांस करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। हो सकता है किसी बैक्टीरिया का कुछ अपना कलर हो, लेकिन इतना उसमें कंट्रास्ट ना हो कि हम उसे माइक्रोस्कोप में ठीक तरह से आइडेंटिफाई कर पाएँ, तो इसलिए हम स्टेनिंग करते हैं। और स्टेनिंग से पहला स्टेप जो होता है वो आपका फिक्सेटिव का होता है, जो हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अब यहाँ पर सेकंड पॉइंट्स जो है, these stains absorbs certain wavelengths. ये जो स्टेन्स हैं सर्टेन वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करती हैं और जब इन पर जो वाइट लाइट है या जो लाइट है वो गिरती है। अब यहाँ से आपसे जो क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है, अब यहाँ पर आप स्लाइड में देख रहे हैं कि स्लाइड आपको लाइट कलर की जो है आपका रेड कलर की दिखाई दे रही है। तो रेड कलर की स्लाइड आपको दिखाई क्यों दे रही है वो अब आपको समझ में आएगा। वो चीज़, वो कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ये क्वेश्चन आपका जेएनयू में पूछा हुआ है कि आपको ग्रीन कलर ग्रीन क्यों दिखाई देता है, रेड कलर रेड क्यों दिखाई देता है। तो इस पे वाइट लाइट जब गिरी तो ये स्लाइड का कलर जो पीछे रेड है, तो इसने रेड कलर की जो आपकी लाइट है उसको रिफ्लेक्ट कर दिया और बाकी जो वेव आपकी लाइट्स हैं उनको एब्जॉर्ब कर लिया। अगर वेवलेंथ में बात करें तो बाकी लाइट्स की जो वेवलेंथ है उनको इसने एब्जॉर्ब कर लिया और रेड कलर को रिफ्लेक्ट कर दिया। यही क्वेश्चन आपका जेएनयू में ग्रीन कलर का एग्जाम्पल देके पूछा हुआ था कि हमें ग्रीन कलर क्यों दिखाई देता है या जो क्लोरोफिल है उसका कलर हमें ग्रीन क्यों दिखाई देता है। तो वो सिंपल सा था कि वो ग्रीन कलर की लाइट को जो है रिफ्लेक्ट कर रहा है और बाकी दूसरी लाइट्स को एब्जॉर्ब कर रहा है। यही चीज़ आपकी डाइज में होती है, स्टेन्स में होती है कि वो एक जो है आपकी एब्जॉर्ब किसी और वेवलेंथ की लाइट्स को करती हैं और रिफ्लेक्ट किसी और वेवलेंथ की लाइट को करती हैं। आने वाली स्लाइड में एक पॉइंट मैंने इंक्लूड करा है उसमें। अब सेकंड स्लाइड पर जब हम आते हैं तो यहाँ पर आपको डिफरेंट तरह की बॉटल्स दिखते हैं जिसमें हम डाइज हैं। इन बॉटल्स में आप देखेंगे कि ऊपर जो है एक ड्रॉपर लगा है, क्योंकि हमें ज़्यादा स्टेन नहीं डालना होता है, एक या दो ड्रॉप से ही हमारा काम चल जाता है।
तो सेफ्रानिन है, ग्राम स्टेन्स है, इसके साथ साथ आपने बहुत सारी स्टेन्स देखी होंगी, नाम सुना होगा क्रिस्टल वायलेट का, मिथाइलिन ब्लू का, आ, आपने सेफ्रानिन का नाम सुना होगा। और इसके साथ साथ आपने ग्राम स्टेनिंग्स में कार्बल, आपका जो ज़ील नीलसन होता है, कार्बल फ्यूसिन जिसे हम कहते हैं, उसका नाम सुना होगा। और कुछ स्पेशल स्टेन्स जैसे आपका कैप्सूल्स में जो होता है आपका मेलाचाइट ग्रीन जो है उसका यूज़ करते हैं आपका स्टेनिंग में। एंडोस्पोर्स में आप देखेंगे एंडो, आपकी जो एंडोस्पोर स्टेनिंग होती है वहाँ पर सीलिया और फ्लैजिला को स्टडी करने के लिए स्टेन्स का यूज़ होता है। अलग अलग स्टेन्स होती हैं जिनका हम यूज़ करते हैं अपने डिज़ायर्ड जो हमें टिश्यू है, सेल है, बैक्टीरिया है या उसका कोई पार्ट है, उसे हमें आइडेंटिफाई करना है, उसे हमें देखना है, तो हम उसके ऊपर डिपेंड होके हम अपनी स्टेन को चूज़ करते हैं। इस स्लाइड में हम देखेंगे कि वही पॉइंट है कि एब्जॉर्ब सर्टेन कलर्स को करती हैं और जो रिफ्लेक्ट है दूसरे कलर को करती हैं आइस से। अब कुछ हम देखेंगे कि कुछ लाइट माइक्रोस्कोप और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। अब यहाँ पर एक पॉइंट जो है बहुत ज़रूरी हो जाता है समझना कि लाइट माइक्रोस्कोप और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में स्टेनिंग किस टाइप की हो सकती है, दोनों में सेम होती है, अलग होती है, कौन-कौन सी डाइज हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट जो है आपके कुछ यहाँ पर डाइज हैं जो मैंने यहाँ पर इंक्लूड करी हैं जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि इनके पास कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपके एग्ज़ाम में टारगेट की जाती हैं। सबसे पहले लाइट माइक्रोस्कोप में हम जो स्टेन्स यूज़ करते हैं उन्हें क्लासीफाई कर दिया जाता है एसिडिक स्टेन्स में और बेसिक स्टेन्स में। तो कुछ एग्जांपल्स देखेंगे आप यहाँ पर, जैसे कि पहला एग्जांपल है हेमाटॉक्सिलिन का। ये आपका बेसिक अमीनो एसिड से बाइंड होती है। हेमाटॉक्सिलिन आपकी बे, बेसिक अमीनो एसिड जो आपके आर्जिनिन और लाइसिन होते हैं उनसे बाइंड होती है। और अगर आपसे पूछा जाए कि मोस्ट बेसिक अमीनो एसिड कौन सा है तो आपका आंसर होगा आर्जिनिन। तो आर्जिनिन और लाइसिन ये दोनों आपके बेसिक अमीनो एसिड हैं। हिस्टिडिन भी आपका एक बेसिक अमीनो एसिड ही है और इन तीनों में से जो सबसे ज़्यादा बेसिक है वो आपका आर्जिनिन है। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि जो आपके प्रोटीन अमीनो एसिड्स हैं बेसिक हैं या एसिडिक हैं, तो ये डाइज जो हैं अब यहाँ पर बेसिक के साथ बाइंड हो रही हैं तो अमीनो एसिड के बेसिक साइड चैन जो आर्जिनिन के साथ जो साइड चैन है उसके साथ जाकर बाइंड हो जाएंगी, जो उसमें बेसिक कंपोनेंट है। मेनली एन एच टू होता है, इमिडाजोल रिंग होती है, यहाँ पर हम देखते हैं।
नेक्स्ट है फास्ट ग्रीन। इसका यूज़ हम तब करते हैं जब हमें साइटोप्लाज्म के में प्रेजेंट बेसिक कंपोनेंट्स को स्टडी करना हो, वहाँ पर हम फास्ट ग्रीन का यूज़ करते हैं। अब कुछ एसिडिक डाइज के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सेफ्रानिन। सेफ्रानिन जो है आपके एसिडिक कंपोनेंट्स के साथ बाइंड करती हैं, जैसे कि आपका न्यूक्लियस हो गया, क्योंकि नेगेटिव चार्ज होता है न्यूक्लियस, आपका जो डीएनए है न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है, तो डीएनए को जब हमें देखना होता है, स्टेन करना होता है, तो हम सेफ्रानिन का यूज़ कर सकते हैं। और ये इसके साथ साथ जब एसिडिक की बात हुई है तो आपका एसिडिक अमीनो एसिड्स जो आपके दो होते हैं, आपका ग्लूटामिक एसिड और एस्पार्टिक एसिड, तो इनके जो साइड चैन में आपका एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो प्रेजेंट है उसके साथ जाकर ये जो डाइज हैं ये जाकर बाइंड हो जाती है। तो सेफ्रानिन भी आपकी एक एसिडिक कंपोनेंट्स के साथ बाइंड होती है, इओसिन भी आपकी एसिडिक कंपोनेंट के साथ बाइंड होती है। तो अमीनो एसिड यहाँ पर एस्पार्टेट और ग्लूटामेट लिखा है, यह आपका आयनिक फॉर्म में लिखा है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है थर्ड पॉइंट में मिथाइलिन ब्लू को लेकर कि आपकी कौन सी ऐसी डाई है जो एक मेडिकेशन की तरह भी यूज़ हो सकती है, या आपका जो मैथ मैथोहीमोग्लोबिनिया है उस केस में आपकी कौन सी डाइज यूज़ होती है। मैथहीमोग्लोबिनिया का जो केस है तो उसमें आपका मिथाइलिन ब्लू यूज़ होता है एज एन एंटीडोट। इसको हम स्टेनिंग के लिए भी यूज़ करते हैं मिथाइलिन ब्लू को, लेकिन ये मेडिकेशन के केस में भी यूज़ होता है आपका मैथ हेमोग्लोबिनीमिया के केस में। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है डाई सेक्शन में मिथाइलिन ब्लू को लेकर, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत सारे पीजी एंट्रेंस में पूछा गया है कि मिथाइलिन ब्लू का अदर यूज़ क्या है। अब हमने यहाँ तक बात करी थी लाइट माइक्रोस्कोप में, अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। और एक क्वेश्चन आपका जो दिल्ली यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा हुआ है कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में हमें किस तरह का कंट्रास्ट मिलता है। तो ये हमारे, हमें कोई भी कलर जो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में दिखाई नहीं देता है। हमें ब्लैक एंड वाइट जो इमेजेस हैं, जो हमारा बैक्टीरिया है, सिर्फ black and black and white ही दिखाई देता है। तो इसमें हम कलर स्टेन्स तो यूज़ कर ही नहीं सकते हैं। तो एक पैरामीटर आपका वहीं ख़त्म हो गया कि इसमें लाइट माइक्रोस्कोप वाली स्टेन्स जो हैं हम यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें हमें इमेज ही ब्लैक एंड वाइट मिलती है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि इसमें जो आपका कंट्रास्ट आता है कि ब्लैक कलर कितना ज़्यादा आपका ब्लैक है, वाइट कलर कितना ज़्यादा आपका वाइटिश है, तो वो जो कंट्रास्ट है वो किस पे डिपेंड करता है।
वो आपका डिपेंड करता है एटॉमिक नंबर पे। और जो भी हमारा बायोलॉजिकल चीज़ें हैं वो हमारे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फ़र, इन्हीं सभी से बनी हैं। और इनका एटॉमिक नंबर देखें तो हम बहुत कम होता है। कार्बन का छः होगा, ऑक्सीजन का आठ, नाइट्रोजन का सात, हाइड्रोजन का एक, सल्फ़र का सोलह। तो इन सब का एटॉमिक नंबर बहुत कम है। अगर हम यहाँ पर स्टेन्स ना यूज़ करें तो हमें ब्लर इमेज दिखेंगी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में भी, हमें इतनी अच्छी इमेजेस नहीं मिलेंगी अगर हम स्टेनिंग नहीं करेंगे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। तो अब एक सिंपल सी बात है, यहाँ पर जो सेकंड पॉइंट लिखा है कि एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंड है, तो हम स्टेन उनसे करेंगे जिनका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, और एटॉमिक नंबर ज़्यादा होता है आपके हैवी मेटल्स का। तो हम हैवी मेटल्स का यूज़ करते हैं आपके इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। तो यहाँ पर एक केस है जो हम देखेंगे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में, आपका पॉजिटिव कंट्रास्ट और नेगेटिव कंट्रास्ट का। पॉजिटिव कंट्रास्ट और नेगेटिव कंट्रास्ट का जब भी आप केस देखते हैं तो एक पॉइंट यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है कि पॉजिटिव कंट्रास्ट जो है, ये जो स्पेसिमेन है वहाँ पर एटॉमिक नंबर्स की जो डेंसिटी है उसको बढ़ा रहा है, और हमारा साइड का जो बैकग्राउंड है वो वाइट है पॉजिटिव कंट्रास्ट में। आप देखेंगे बीच का जो रीजन है वो पूरा आपका ब्लैक है और साइड का रीजन आपका पूरा वाइट है। तो ये पॉजिटिव कंट्रास्ट है। और नेगेटिव कंट्रास्ट क्या है कि आपका आउटसाइड का रीजन है वो आपका क्या है, ब्लैक है, और जो स्पेसिमेन है वो आपका जो है आपका वाइट है। वहाँ पर जो डेंसिटी है वो कम है और जो बाहर है वो डेंसिटी ज़्यादा है। तो अभी हम पॉजिटिव कंट्रास्ट और नेगेटिव कंट्रास्ट इनको हम आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे, लेकिन ये इमेज जो है बहुत ज़रूरी है समझने के लिए कि पॉजिटिव कंट्रास्ट में स्पेसिमेन के अंदर जो है डेंसिटी बढ़ जाती है। विद इन द स्पेसिमेन है जो कुछ डाइज हैं जो आपकी विद इन द स्पेसिमेन काम करती हैं, और कुछ डाइज हैं जो आपकी आउटसाइड द स्पेसिमेन काम करती हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले नेगेटिव कंट्रास्ट के बारे में कि आपका जो है यूरेनाइल एसीटेट और फोस्फोटंगस्टेनिक एसिड जो है वो यूज़ करते हैं नेगेटिव आपके कंट्रास्ट में, जो बाहर जो है आपकी डेंसिटी को बढ़ा देते हैं। मेनली जो हैवी मेटल्स के जो साल्ट्स होते हैं उनका यूज़ किया जाता है स्टेनिंग के लिए, क्योंकि उनका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, तो इसकी वजह से वहाँ पर हमें क्लैरिफाई इमेज हमें मिलती है, स्टेनिंग करते हैं। तो नेगेटिव कंट्रास्ट में हमारे पास यूरेनाइल एसीटेट और फोस्फोटंगस्टेनिक एसिड का यूज़ होता है।
जो कि बैकग्राउंड को स्टेन करता है। अब बैकग्राउंड को स्टेन कर रहा है तो इसका मतलब है कि आउटसाइड जो है वो आपका डेंस हो जाएगा और जो स्पेसिमेन है वो आपका लाइटर हो जाएगा। अब यूरेनाइल एसीटेट और फॉस्फोटंगस्टेनिक के एसिड के अलावा भी हम कुछ ऐसे साल्ट्स हैं जिनका यूज़ कर सकते हैं। मोलिब्डेनम साल्ट्स का भी यूज़ किया जाता है आपका नेगेटिव कंट्रास्ट टाइप की स्टेनिंग के लिए। अब पॉजिटिव कंट्रास्ट स्टेन्स की देखें तो इसमें क्या होता है, जस्ट अपोजिट है, आउटसाइड आपका लाइट हो जाता है और स्पेसिमेन जो है आपका डेंस हो जाता है कि उसके अंदर जो है वो डाइस चली जाती है विद इन द स्पेसिमेन. तो ये आपका एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि पॉजिटिव कंट्रास्ट में क्या होता है, नेगेटिव कंट्रास्ट में क्या होता है, कौन से साल्ट्स आपके यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पर आपका यूज़ होता है यूरेनाइल एसीटेट और लेड सिट्रेट। यूरेनाइल एसीटेट आपका पॉजिटिव और नेगेटिव कंट्रास्ट दोनों में सेम है। तो यूरेनाइल एसीटेट जो है आपका फॉस्फेट और अमीनो ग्रुप के साथ बाइंड करता है न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। फॉस्फेट ग्रुप जो है आपका न्यूक्लिक एसिड में प्रेजेंट होता है उसके साथ, और अमीनो ग्रुप जो आपका NH2 ग्रुप है प्रोटीन में उसके साथ बाइंड करता है यूरेनाइल एसीटेट। और लेड स्टेन्स जो है आपका नेगेटिवली चार्ज कंपोनेंट, चाहे वो डीएनए हो या कोई भी नेगेटिवली चार्ज हो, उनके साथ जो है लेड स्टेन्स बाइंड करता है। तो ये आपके जो स्पेसिफिक एग्जाम्पल हैं जैसे uranyl acetate, lead citrate, phosphotungstenic acid, या फिर जो आपका पॉजिटिव कंट्रास्ट नेगेटिव कंट्रास्ट में डिफरेंस क्या होता है, ये सब क्वेश्चंस आपसे डायरेक्टली पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो I hope you like the video. For your support you can press the subscribe button. Thank you so much and all the best.